Hello friends, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। friends, आज हम एक सूट की कटिंग करने वाले हैं, तो चलिए इसे देख लेते हैं। तो ये हम छोटी साइज़ का ही सूट है, ये 30 इंच चेस्ट साइज़ का सूट है। तो चलिए हम इसे पहले कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे। तो फोल्ड करने के लिए हमें पहले यहाँ से कपड़े पे निशान लगाना है। तो चेस्ट का हम चौथा भाग लगाएंगे, साढ़े सात इंच, दो इंच इसमें हम अपनी सिलाई मार्जिन रखेंगे और आधा इंच और हम इसमें प्लस कर लेंगे हमारी कटिंग के लिए। तो टोटल हम यहाँ से दस इंच ले लेते हैं। तो दस इंच पे हम ऐसे निशान लगा लेंगे और यहाँ से हम कपड़े को डबल फोल्ड में कर लेंगे। आप इसका मेजरमेंट स्क्रीन पे देख सकती हैं।
आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकती हैं।
तो ये हमने कपड़े को डबल फोल्ड में कर लिया है और यहाँ से एक सीधी निशान ले लेंगे, कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब अपनी लंबाई लेंगे, तो लंबाई हमें यहाँ पे बत्तीस इंच तैयार करना है। तो इसमें हम दो इंच प्लस कर लेंगे, चौंतीस इंच पे अपना निशान लगा लेंगे। आपकी जो भी लंबाई हो आप उसके अकॉर्डिंग रख सकती हैं। फ्रेंड, वीडियो में पूरा कवर नहीं हो रहा है, आप मैं नीचे का मैनेज कर लीजिएगा। अब यहाँ से शोल्डर लेंगे छः इंच, यहाँ से भी छः इंच पे निशान लगाएंगे और अपना आर्म होल रखेंगे पाँच इंच पे। तो यहाँ से हम पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। अब हम अपना चेस्ट का लगाएंगे, तो यहाँ से हम कमर का लगा लेते हैं। इसमें टक्स पॉइंट नहीं देखना है, छोटी साइज़ का सूट है। तो हम कमर साढ़े तेरह इंच पे तैयार करेंगे, तो हम आधा इंच इसमें प्लस कर लेंगे, चौदह इंच पे निशान लगाएंगे। अब हिप का निशान हम बीस इंच पे लगाएंगे, हमें साढ़े उन्नीस इंच पे तैयार करना है। तो ये हम बीस इंच पे रखेंगे। सभी निशानों को चलिए सीधा कर लेते हैं। friends, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब इन सभी निशानों को हम सीधा कर लेंगे। तो ये हमारे सभी निशान लग के कंप्लीट हो गए। अब हम अपना चेस्ट का लगाएंगे, तो यहाँ हमें टक्स पॉइंट नहीं देखना है, तो यहाँ से हम अपना चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट तीस इंच है, तो तीस का चौथा भाग साढ़े सात इंच लगाएंगे। कमर हमारा छब्बीस इंच है, तो छब्बीस का हम चौथा भाग साढ़े छः इंच लगाएंगे। और हिप पे हम बत्तीस इंच लगाएंगे, यहाँ से आठ इंच लगाएंगे। बत्तीस का चौथा भाग आठ इंच पे निशान लगाएंगे। चेस्ट से हम आधा इंच हिप पे बढ़ा के लगाएंगे। इन सभी निशानों को आपस में मिला लेंगे।
अब हम अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे तो यहाँ से हम दो इंच का सिलाई मार्जिन देंगे। आप डेढ़ इंच भी दे सकती हैं, दो इंच से ज़्यादा ना रखें। अब यहाँ से हम डेढ़ इंच कमर पे रखेंगे।
यहाँ पे हम पौने एक इंच रखेंगे। आप एक इंच भी रख सकती हैं अगर ज़्यादा चौड़ा आपको फोल्ड करना है तो। अब यहाँ से हम अपनी गोलाई लेंगे तो पौने एक इंच की दूरी से हम इसमें गोलाई देंगे। तो यहाँ से लेते हुए हल्का सा डाउन करते हुए हम इसकी गोलाई ले लेते हैं। यहाँ से हल्का सा डाउन कर देंगे। अब यहाँ से देख लेते हैं। तो ये हमें साढ़े छः इंच चाहिए। तो ये साढ़े छः इंच में आधा इंच कम आ रहा है, आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई मार्जिन भी जाएगा। तो ये थोड़ा सा कम हो रहा है तो यहाँ से हम इसको हल्का सा डाउन कर लेंगे। तो यहाँ से हम ले लेते हैं, ऐसे डाउन करके इसको निशान कंप्लीट कर लेंगे।
अब यहाँ से हम अपने गले का निशान लगाएंगे तो गला हम यहाँ से अढ़ाई इंच का फैलाव देंगे और जो इसकी गहराई लेंगे वो है छः इंच का। तो इसमें हम आधा इंच बढ़ा के लेंगे तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे। इन निशानों को सीधा कर लेंगे और यहाँ से हम पौने तीन इंच का इसमें फैलाव देंगे। अब इन सभी निशानों को सीधा करके अपने गले का जो भी शेप है आप दे सकती हैं। आप अगर अलग अलग डिज़ाइन करना चाहती हैं तो आप इसमें कोई डिज़ाइन भी दे सकती हैं। तो यहाँ से हम सिंपल गोल गला बनाएंगे और इसमें एक ऐसे पट्टी तिरछी पट्टी लगाएंगे। तो ये हम आपको बाद में दिखाएंगे ये गले का डिज़ाइन।
तो हमारे गले का कुछ शेप इस टाइप का आएगा और यहाँ पे हम डोरी अटैच करेंगे और ये पट्टी हम अलग से लगाएंगे। तो हम वीडियो के अंत में आपको ये डिज़ाइन भी दिखाएंगे। अब इन निशानों को हम यहाँ से मिला लेते हैं। तो जितना हमने हिप पे रखा है सेम उतना ही हम नीचे का घेर भी तैयार करेंगे। तो यहाँ से हम आठ इंच पे निशान लगा लेते हैं और इन निशानों को भी आपस में मिला लेते हैं। अब चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हम ऐसे सीधा कट करेंगे। friends, यहाँ पे हल्का सा मिस्टेक हो गया है, हमने ऊपर वाली लाइन पे ही कट कर लिया है गलती से। आप ये नीचे वाली लाइन पे कट करें आर्म होल, नहीं तो ये छोटा हो जाएगा। हमने जब इसकी सिलाई की है तो हम इसको कट कर लिया है हमने, तो ये आप इसका ध्यान रखें। तो ये आप इसका फुल कटिंग देख सकती हैं। अब इन सभी निशानों पे छोटे-छोटे कट लगा लेंगे।
अब हम front part की कटिंग करेंगे। तो front part हमारा डिज़ाइन वाला है। तो चलिए हम देख लेते हैं front part की कटिंग कैसे करना है। तो ये हमारा front part है, इसमें गला पहले से ही तैयार है। पीछे की साइड में काफ़ी कागज़ पेपर चिपका हुआ है, तो हम इसको सीधी साइड से ही आपको कट करके दिखाएंगे। तो ये हमारा बॉर्डर है और ये सूट की जो लंबाई है वो ज़्यादा है, हमें छोटा सूट तैयार करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ से फोल्ड करके डबल फोल्ड कर लेंगे इसका बीच सेंटर से। इसमें गला तैयार है तो इसमें हमें गले की कटिंग नहीं करनी है, जितना अपना गला बड़ा करना है आप वैसे रख सकती हैं। तो यहाँ पे हम साढ़े पाँच इंच का गला तैयार करेंगे तो छः इंच पे निशान लगा लेते हैं। आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन चला जाएगा, साढ़े पाँच इंच का गला हमारा ये तैयार हो जाएगा। तो ऐसे हमें निशान लगा लेना है। Friends, इसमें काफ़ी मोती उती दिया हुआ है तो उतना हम आपको इस पर अच्छी तरह से निशान नहीं आएगा, तो हम ऐसे हल्का सा ही आपको इस पर दिखाते हैं। अब हम इस वाले पार्ट को लेंगे और ये जो हमने कट लगाया है गले पे, उस निशान को यहाँ से सेट करेंगे। गले की साइड से ऐसे अच्छी तरह से इसको सेट कर लें। तो ये कट का हमेशा ध्यान रखें, कट जो हमने गले पे कट लगाया है उसको गले पे के साइड से ही सेट करना है। अब हम इसको पिन की मदद लेंगे और इन दोनों पार्ट को आपस में सिक्योर कर लेंगे, ज्वाइंट कर लेंगे। इससे क्या होगा, ये हमारा फैब्रिक जो है नीचे वाला, इसमें काफ़ी मोती होती है, तो कटिंग करते वक्त इधर उधर हमारा कपड़ा सरकेगा नहीं। तो ये हमने सभी जगह पे पिन लगा के अटैच कर लिया है। अब यहाँ से हम अपना शोल्डर का निशान लगा लेंगे। तो शोल्डर हमने छः इंच लिया है तो छः इंच पे निशान लगा लेंगे और यहाँ से हम ऐसे निशान उठा लेंगे। तो यहाँ पे भी हमने थोड़ा सा मिस्टेक कर लिया है friends, ये हम स्टिच करते समय हमने इसको कट कर लिया है। तो आप ये नीचे वाली लाइन पे कट करें, इससे हमारा आर्म होल छोटा पड़ गया था तो हमने बाद में इसको कट किया था। आपको मैं बार बार बता रही हूँ friends, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ से हम इसको बराबर से कट कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए ये हमारा सूट लंबा है तो हम सेम ऐसे ही कट कर लेंगे। यहाँ से निकाल लेते हैं। अब हम ये नीचे वाले बॉर्डर को निकाल लेंगे। तो यहाँ से हमें ऐसे बॉर्डर को निकाल लेना है और इस बॉर्डर को हम नीचे की साइड में अटैच कर लेंगे। तो यहाँ से इस पिन को अब निकालेंगे और front part में आर्म होल में हम थोड़ी सी गहराई लेंगे, जिससे गला हमारा काफ़ी चिपक के आएगा। अब इसको भी हम पिन लगा लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ से हल्का सा आधा इंच अंदर की साइड लेते हुए हम यहाँ से अपनी गहराई ले लेंगे।
तो ये हमारा गला काफ़ी चिपक के आएगा, जो गला झुकने पे गिरता है वो समस्या ख़त्म हो जाती है। तो यह हमारी फुल कटिंग हो चुकी है। चलिए हम आस्तीन की कटिंग कर लेते हैं। अब यहाँ से हमने इस कपड़े को फोर राउंड में फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ से जो एक्स्ट्रा है हम उसको पहले कट करके निकाल लेते हैं ताकि अच्छी तरह से समझ में आए। तो ये हमने कपड़े को फोर राउंड में फोल्ड किया हुआ है। अब यहाँ से पहले हम यहाँ से सीधा कर लेंगे और अपनी लंबाई लेंगे। तो लंबाई हमें यहाँ से पहले चार इंच का तैयार करना है हमें बाजू। तो पहले हम एक इंच यहाँ से निशान लगा लेंगे आगे की साइड फोल्ड करने के लिए। अब यहाँ से हम चार इंच का हमें तैयार करना है तो साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे, आधा इंच हमारा सिलाई मार्जिन जाएगा। तो टोटल यहाँ से हम छः इंच है तो छः इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ से भी छः इंच पे निशान लगा लेते हैं और इन निशानों को मिला लेंगे। अब यहाँ से हम दो इंच डाउन करेंगे। Friends, इसमें हमारे जो आर्म होल है उसकी गहराई जो है वो कम है, बहुत काफ़ी कम है क्योंकि ये छोटी साइज़ का सूट है तो इसमें हम दो इंच ही डाउन करेंगे। अगर ज़्यादा गहराई आता तो हम यहाँ पे चार इंच तीन इंच डाउन करते। अब यहाँ से अपना आर्म होल जितना हमने रखा है सेम उतना ही हम यहाँ से निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को यहाँ से तिरछा मिला लेंगे। तो हमें आर्म होल अपना साढ़े छः इंच तैयार करना था तो साढ़े छः इंच पे निशान लगा के
यहाँ से एक तिरछी लाइन ले लेंगे। अब आगे की हम गोलाई लेंगे तो गोलाई हम यहाँ से पाँच इंच पे रखेंगे और इन निशानों को आपस में मिला लेंगे।
अब यहाँ पे अपनी सिलाई मार्जिन ले लेंगे। तो दो इंच हमने सूट में रखा है तो दो इंच इसमें भी हम अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से हल्की सी गोलाई लेंगे। अब यहाँ से हल्का सा अंदर की साइड भी हम अपनी गहराई लेंगे। तो ये हमारे सभी निशान लग के कंप्लीट होते हैं। चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। Friends, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे ऐसे ही easy step के साथ कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो देखने के लिए। Friends, अगर आपको और भी सभी साइज़ों की सूट की कटिंग देखनी है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकती हैं। हमने पहले से भी और भी साइज़ों की सूट की कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो अपलोड कर रखी है। अब यहाँ से हम छोटा सा कट लगा लेंगे बीच सेंटर में और इसको यहाँ पे ज्वाइंट है तो हल्का सा ओपन कर लेंगे। तो ये हमारे आस्तीन की कटिंग हो चुकी है और यहाँ से हम इसको फोल्ड कर लेंगे।
चलिए अब हम गले की कटिंग कर लेते हैं। तो हमें नॉर्मल जैसे गला कट करना है वैसे ही लेना है। तो ढाई इंच का ये कपड़ा हमारा जो हमारा पेस्टिंग पेपर है वो थोड़ा ज़्यादा है, तो हम यहाँ से फोल्ड कर लेते हैं। तो अढ़ाई इंच लिया था, नीचे का फैलाव पौने तीन इंच लिया था। इन दोनों निशानों को मिला लेते हैं। अब यहाँ से हम छः इंच पे निशान लगाएंगे और इस निशानों को यहाँ से मिला लेंगे और अपने गले का शेप दे देंगे। तो इसमें हमें गोल गला करना है, तो यहाँ से हम गोल गला ले लेंगे और जितनी चौड़ी आपको पट्टी लगानी हो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे रख सकती हैं। तो हम यहाँ से पौने एक इंच चौड़ी पट्टी लगाएंगे। तो यहाँ से हम पौने एक इंच पे निशान लगा के इन निशानों को भी आपस में मिला लेंगे। तो चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हम पहले कट कर लेंगे साइड वाला। अब हम इसको बीच से कट करके अपनी पट्टी को निकाल लेंगे। अब इस वाली पट्टी में हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ से ऐसे निशान लगा लेना है और आगे की साइड जो है उधर हमें सिलाई मार्जिन रखते हुए दूसरे पेपर पे कट कर लेना है। तो ये पट्टी हमारी कुछ इस टाइप से कटेगी और गले का शेप कुछ इस टाइप का आएगा। आपको हम फाइनल लुक दिखाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नए कटिंग और स्टिचिंग के साथ। नमस्कार।